Hello everyone, welcome to Quant Study. हम लोग अपने JKSSB class IV की recruitment का जीए का पार्ट कवर कर रहे हैं, जो कि अब आप, आपका 40 मार्क्स का आता है। अभी तक मैंने आपको इंडियन ज्योग्राफी कवर करवा दिया है, SAMBHAV सर ने आपको ऑलमोस्ट स्पोर्ट्स कवर करा दिया है और, अ, हिस्ट्री ऑफ J&K कवर करा दिया है। अब मैं आपको, अ, सॉरी, हिस्ट्री ऑफ J&K नहीं, SAMBHAV सर आपको ज्योग्राफी ऑफ J&K कवर करा चुके हैं, आपको Abhishek sir history of J&K पढ़ा रहे हैं और मैं आपको आज से INDIAN HISTORY स्टार्ट कराने वाली हूँ। ओके, अब इसी के साथ साथ मैं आपको कैपिटल स्टेट भी कराती रह, कराती हूँ। रोज़ के दो कैपिटल स्टेट होते हैं आपके। ये लेक्चर आपका रोज़, अ, शाम को 4 बजे अपलोड हो जाता है डेली। ओके, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप, अ, सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर नए हैं तो भी आप, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जो कि मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, जिनके लिंक्स, उन्हें आप जाके फॉलो कर लीजिए, जहां हम TELEGRAM पे डेली क्विजेज अरेंज कराते हैं और एफबी और इंस्टा पर आपको चैनल की डेली अपडेट्स मिलती रहती हैं। अगर हम INDIAN HISTORY की बात करें तो हमारी INDIAN HISTORY जो है वो मेजर तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। ANCIENT HISTORY जो कि 700 एडी तक चलती है, प्री हिस्टोरिक से 700 एडी तक चलती है। मीडिवल हिस्ट्री जो 700 एडी से लेकर वन एटी, अ, अ, 1857 एडी तक चलेगी। और INDIAN HISTORY आपको पता है 1857 के आगे INDIAN HISTORY हमारी स्टार्ट हो जाती है। ओके, तो अगर हम लोग, अ, देखें, आज हम लोग ANCIENT HISTORY पढ़ेंगे। ANCIENT HISTORY में अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले हमारा प्री हिस्टोरिक पीरियड स्टार्ट हो जाता है, अ, जिसमें हम लोग, अ, जो भी हमारे स्टोन एज वाले लोग थे उनकी बात करते हैं मेजरली। ठीक है, तो यहाँ पर, अ, हमारे होमोसेपियंस और होमो इरेक्टस दोनों ही फाउंड होते हैं, क्योंकि ये स्टोन एज की ही हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मेजर जो ट्राइबल्स जो पहले फाउंड हुए थे वो नागास नॉर्थ ईस्ट में थे, ना-, संथल्स ईस्ट इंडिया में थे, भील सेंट्रल इंडिया में, गोंड सेंट्रल इंडिया में, टोडास साउथ इंडिया में। ओके, यहाँ पे अगर हम आर्यंस और द्रविडियंस, जो कि बोला जाता है कि ये these were the early settlers in India, ये मेजरली ऐसा माना जाता है कि ये इंडिया का पार्ट नहीं थे, दे वर इमिग्रेंट्स जो बाद में इंडिया में आके सेटल हो गए थे। अगर हम करें पेलियोलिथिक, अ, पीरियड की बात, this is also called old stone age. ठीक है, इसको ओल्ड स्टोन एज पीरियड भी बोला जाता है। यहाँ पर मेजरली लोगों के, लोगों की मेन ऑक्यूपेशन क्या थी?
लोग यहाँ पे फूड गैदरर्स थे, ओके, फूड गैदरर्स थे और हंटर्स थे, जे इसीलिए यहाँ के लोगों को हंटर गैदरर्स भी बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो मेजरली टूल्स थे वो hand axes, cleavers, choppers, blades, scrapers, burin, ये सब थे। बट माइंड यू ये कोई भी जो टूल्स थे ये शार्प नहीं थे। मेजरली ये लाइमस्टोन या फिर केव से जो भी इनको स्टोन्स मिलते थे उससे बनाए जाते थे, ठीक है। तो फायर यहाँ पर डिस्कवर हो चुकी थी इस पीरियड तक आते आते, ठीक है। तो ये मेजर, अ, चीज़ें हैं जो इस पीरियड की थी। यहाँ पर एक और चीज़ आप याद रखिएगा कि जो टूल्स थे उन्हें क्वार्टजाइट टूल्स भी बोला जाता था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कोई, अ, ये मेजरली केव्स के ही रॉक से बनाई जाती थी, तो इन्हें क्वार्टजाइट भी बोला जाता था। और इसलिए जो जहाँ यहाँ के मैन थे उन्हें क्वार्टजाइट मैन भी बोला जाता था, ठीक है। अब यहाँ की अगर हम बात करें पैलियोलिथिक साइट्स की तो सोन वैली, पटवार प्लेटू, अ, ये नॉर्थ वेस्ट इंडिया में है, शिवालिक हिल्स तो नॉर्थ इंडिया में है, भीमबेटका मध्य प्रदेश में, आदमगढ़ नर्मदा वैली में, कुरनूल केव्स और आति, आ, अतीराम पक्कम ये चेन्नई में है। अब आपको इन साइट्स में मेजरली क्या लर्न करना है कि ये साइट्स जो हैं कौन कहाँ पर पाई जाती हैं और ये साइट्स अगर आपको कभी नाम आ जाए एग्जाम में तो ये कौन से पीरियड से बिलोंग करती है। Okay, that is the only thing you want to learn in this site section. Okay, let's move forward. अगर हम लोग अपने मेसोलिथिक पीरियड की बात करें, इसे हम लोग मिडिल स्टोन एज पीरियड भी बोलते हैं। यहाँ पर, अ, मेजरली क्या हुआ था, अब टूल्स भी थोड़े से चेंज हो गए थे, माइक्रोलिथ्स आ गए थे यहाँ पे। माइक्रोलिथ्स क्या होते हैं कि इन्होंने शार्प स्टोन्स यूज़ करना शुरू कर दिए थे अपने टूल्स के लिए, ठीक है। तो अब ये माइक्रोलिथ्स कहाँ पर हमें, अ, मिले, ब्रह्मगिरी में, नर्मदा में और गुजरात में। यहाँ पर एक और चीज़ चेंज हो गई थी, पहले वो खुद, अ, मतलब जाते थे अपना फूड ढूंढने के लिए, अब लोगों ने क्या कर लिया था, एनिमल्स को पेट्स बनाना शुरू कर दिया हुआ था। ओके, यहाँ पर एनिमल्स को पेट्स बनाना शुरू कर दिया था। कैटल रेयरिंग मतलब कि, अ, कैटल्स जैसे काओ होगी वगैरह, इन सबको घास चराना, काओ तो नहीं, गोट जो थी आपकी, अ, मानी जाती है कि सबसे अर्ली जो पेट्स थे उनमें गोट का नाम सबसे ज़्यादा माना जाता है। तो गोट और डॉग्स जो थे वो मेजरली, अ, डोमेस्टिकेट किए जाते हैं थे लोगों के द्वारा, ठीक है। बट अलग-अलग जगह पे अलग-अलग एनिमल्स होते थे, अ, डोमेस्टिकेशन के लिए। तो कैटल रेयरिंग शुरू हो गई थी और सिग्निफिकेंट क्लाइमेट चेंज, अ, शुरू हो गया था, जिसकी वजह से जो नेक्स्ट पीरियड आएगा उसमें एग्रीकल्चर हमारा स्टार्ट हो गया था, ठीक है।
तो मेजरली ये हो गया हमारा मेसोलिथिक पीरियड। अब चलते हैं अपने नियोलिथिक पीरियड पे, ठीक है। अब नियोलिथिक पीरियड में अगर आप देखें तो यहाँ पर हमारी काफ़ी सारी चीज़ें आ गई थी, जैसे व्हील डिस्कवर हो गया था, एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गया था। अब यहाँ पर पहली बार हमें सेटलमेंट के साइंस दिखे हैं, ठीक है। पहली बार ऐसा जैसे लोग एक ग्रुप में रहने लगे थे जिसको नाम दिया गया था इनाम गांव। पहला विलेज जो नियोलिथिक का था उसे इनाम गांव बोला गया। यहाँ पे मेजर जो मेगालिथिक मेगालिथिक साइट्स हैं, हमने जो पुरानी हमने देखी अभी पीरियड, उसमें हमने क्या बोला था, माइक्रोलिथ्स, दीज आर मेगालिथ्स। तो यहाँ पर ब्रह्मगिरी और आदि चन, चनलूर ये साइट्स हैं यहाँ की, ठीक है। अब अगर हम मेजर साइट्स की बात करें नियोलिथिक साइट में, तो बुर्जहम और गुफ्तकर में, गुफकरल में देखा गया, ये जे एंड के के हैं, यहाँ पर देखा गया कि पिट ड्वेलिंग है। पिट ड्वेलिंग मीन्स कि घरों में पिट्स खोदे गए थे और ग्रेवयार्ड जो थे वो घर में ही बनाए जाते थे, ठीक है। और बाकी ये साइट्स हैं कुछ, जिनमें से ये साइट जो है ये थोड़ी इम्पॉर्टेंट है, चिरांड और सेनुअर जो बिहार में है, जहाँ पर बोन टूल्स, बोन्स से बनाए जाते थे टूल्स, ठीक है। मैंने आपको मेसोलिथिक में बताया था कि मेसोलिथिक में हमारे जो शार्प स्टोन्स थे उससे बनाए जाते थे। यहाँ तक आते आते बोन टूल्स भी देखने को मिल गए थे, ठीक है। अब इसी एज की अगर हम बात करें तो इस एज में राइस जो था वो काफ़ी फेमस हो गया था, क्योंकि एग्रीकल्चर में क्या क्या आ गया था कल्टीवेशन में, राइस हो गया, वीट हो गया, बार्ले हो गया, ये सब चीज़ें नियोलिथिक में थोड़ी थोड़ी शुरू हो गई थी, ओके। और कैटल्स को हम लोग किसके लिए, ये लोग कैटल्स को अब ट्रांसपोर्ट के लिए भी, क्योंकि व्हील आ गया था, व्हील आ गया मतलब क्या कि अब व्हील से वो लोग ट्रांसपोर्ट भी शुरू कर चुके थे, ठीक है। और यहाँ इस एज तक आते आते लोगों ने अपने क्लोथ्स भी पहनना शुरू कर दिए थे जो कि कॉटन और वूल से बने होते थे, okay. So let's move forward. अब आ गया चालकोलिथिक पीरियड। चालकोलिथिक पीरियड को हम लोग कॉपर एज भी बोलते हैं या फिर ब्रॉन्ज एज भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर कॉपर और टिन दोनों का ही यूज़ होता था, ठीक है। अब इसी पीरियड का एक इसी पीरियड का एक बहुत ही बड़ा जो मेजर हमारा पीरियड है, that is Indus valley civilization, जो पहली बार हमारी सेटलमेंट या फिर कोई सिटी हमें देखने को मिली थी वो चालकोलिथिक पीरियड में देखने को मिली थी और उस सिविलाइजेशन को इंडस वैली सिविलाइजेशन बोला गया है। इसी पीरियड के अंदर हमारी पॉटरी भी देखने को मिली है, पॉटरी भी शुरू हो गई थी जिसे ब्लैक पॉटरी और रेड पॉटरी दोनों ही बोला जाता है, ठीक है। अब आ, बाकी कल्चर्स जो हैं, एक सेकेंड, ठीक है, तो अब ये जो कल्चर्स है ये कहाँ देखने को मिले हैं? ब्रह्मगिरी, नवादा टोली, महिषदल और चिरांड में। ठीक है, सो लेट्स मूव फॉरवर्ड। अब इंडस वैली को देख लेते हैं। इसे हम लोग ये major civil first major civilization थी साउथ एशिया की, और इसका time period almost between twenty seven hundred B C to nineteen hundred B C के अराउंड, या ठीक है, इसके अराउंड है, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 800 ईयर्स का यहाँ का time पीरियड है। पहली बार सिटी लाइफ देखने को मिली। अब यहाँ पर दो मेजर साइट्स थी, हड़प्पन साइट और मोहनजोदारो साइट। ठीक है, हड़प्पन साइट जो है वो हमारी दयाराम साहनी, ये आपको वर्ड याद होना, मतलब इनका नाम याद होना चाहिए। दयाराम साहनी जो थे उन्होंने सबसे पहले डिस्कवर की थी हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में, और आर डी बनर्जी ने सबसे पहले मोहनजोदारो सिविलाइजेशन, जो मोहनजोदारो सिटी थी उसको डिस्कवर किया था। ठीक है, अब सिटी में क्या था? सिटी में एक सिटाडल होता था और एक लोअर टाउन होता था। अगर आप लोगों ने मोहनजोदारो मूवी देखी है ऋतिक की, तो आपको पता होगा कि एक सिटाडल होता था जहाँ पर मेजरली जो भी मिनिस्टर्स वगैरह यहाँ के बनाए जाते थे, जो सिटी को एडमिनिस्टर करते थे, वो यहाँ पर रहते थे। और उसके बाद एक लोअर टाउन होता था जहाँ पर मेजरली जो भी हमारी जनता है वो रहती थी। ठीक है, यहाँ पर रेड पॉटरी जो थी वो बहुत फेमस थी, जिस पर ब्लैक डिज़ाइन शुरू हो गए हुए थे। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन में और भी बहुत सारी चीज़ें हुई थी। यहाँ पर हैंडीक्राफ्ट शुरू हो गए थे। ठीक है, रॉ मटेरियल्स इंपोर्ट होना शुरू हो गए थे। वुडन प्लोइंग जो थी वो सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन में ही देखी गई थी। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि अब व्हील वगैरह हो गए थे, तो यहाँ पर वुडन प्लोइंग जो थी वो भी देखी गई थी। ठीक है, तो अब ये कैटल को प्लोइंग वगैरह के लिए भी यूज़ करते थे। ठीक है, तो और अगर हम लोग बात करें तो जो हमारे बॉडी से पहले वो वुडन कॉफिन्स में बरी किए जाते थे। ऐसा ऐसा पैटर्न चेंज होने लगा और एच शेप, मतलब बॉडीज जो थी, ये एक बॉडी, ये दूसरी बॉडी और तीसरी बॉडी ऐसे अलाइन करके ये लोग बुरियल करते थे। ठीक है, ठीक है, और जो भी उनके जो बॉडी के मतलब जो भी बरी होते थे उसको इसमें ये देखिए इस टाइप के घड़े बनाए जाते थे जिसमें बॉडीज़ को बरी किया जाता था। ठीक है, उसके बाद जो टेक्सटाइल्स थे वो स्पिनिंग और वीविंग से बनना शुरू हो गए थे। पहले मैंने आपको बताया था नियोलिथिक में भी कॉटन और वूल के कपड़े बनना शुरू हो गए थे, बट यहाँ तक आते आके स्पिनिंग और वीविंग शुरू हो गई थी। ठीक है, और इक्वल स्टेटस था मैन और वुमेन में, मतलब ये बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड और मैनेज सिटी थी, ठीक है। यहाँ पर मेजरली ये जो आपको याद रखना है कि यहाँ पर वेट्स जो थे वो 16 के मल्टीपल्स में थे और यहाँ पर लोग पूजा वगैरह भी करना शुरू हो गए थे, इसलिए हमें यहाँ पर पशुपति महादेव और गॉडेस भी देखी जाती हैं इस time के अंडर, ठीक है। अगर हम यहाँ की साइट्स की बात करें तो मेजर इंपॉर्टेंट साइट्स जो कि हमारी इम्पोर्टेंट है, हड़प्पा जो थी वो रावी रिवर पर बेस्ड थी, ठीक है। उसके बाद इसका जो सिटाडल था वो सिटी से बाहर था। जनरली क्या होता था कि सिटाडल सिटी के अंदर ही होता था, इसका सिटाडल जो था वो सिटी के बाहर था। सिटाडल मैंने आपको अभी बताया वो बिल्डिंग जहाँ पर जो भी एडमिनिस्ट्रेशन थी वो वहाँ पर रहती थी। मोहनजोदारो जो था उसका मीनिंग मतलब माउंट ऑफ द डेड, और ये इंडस रिवर पर हमारा बेस था। जो चान्होदारो है वो भी वो अकेली सिटी थी जिसका सिटाडल ही नहीं था, ठीक है। ये इसका इम्पोर्टेंट फैक्ट है। कालीबंगन, अगर कालीबंगन मीन्स ब्लैक बैंगल्स, ये मेजरली राजस्थान में ये साइट देखी गई थी घग्गर नदी के आसपास। यहाँ पर हॉर्सेस के रिमेन्स देखे गए हैं। ये क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि अभी तक चालकोलिथिक तक हॉर्सेस थे ही नहीं, ठीक है। हॉर्सेस को ना तो इन्होंने एज डोमेस्टिकेट किया होता और हॉर्सेस के कोई भी एविडेंस जो है वो नहीं देखे गए, बट कालीबंगन में हॉर्सेस के रिमेन्स देखे गए थे और इसे थर्ड कैपिटल भी बोलते हैं इंडस एम्पायर का, ठीक है। अब आगे कुछ और साइट्स देख लेते हैं। अगर लोथल को देखें तो लोथल हमारा जो है वो स्टोर हाउस माना जाता था। ये अर्लीस्ट पोर्ट भी था इंडस सिविलाइजेशन में और यहाँ पर डबल बुरियल सिस्टम था, ठीक है। अगर रोपड़ में देखा जाए तो रोपड़ में डॉग्स को बरी किया जाता था ह्यूमंस के साथ। तो ऐसा माना जाता है कि जो भी आ, लोग थे जिन्होंने अपने पेट्स डॉग्स रखे हुए थे, जब वो मर जाते थे तो उनके पेट्स को भी उन्हीं के साथ बरी कर देते थे, ठीक है। बनावली जो कि हरियाणा में है, यहाँ पे बार्ले कल्टीवेशन देखी गई थी। और धोलावीरा, धोलावीरा जो थी ये बिगेस्ट साइट थी इंडिया की, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन की। Okay, so let's move forward. अब देख लेते हैं हमारी इंडियन स्टेट्स और कैपिटल्स। अभी तक देखिए मैं आपको 12 स्टेट्स करवा चुकी हूँ, है ना। अगर आपको इनके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरी पुरानी वीडियोस जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर आपको इनकी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आज की हम अपनी स्टेट देख लेते हैं। आज हम मध्य प्रदेश को पढ़ेंगे सबसे पहले, जिसकी कैपिटल है भोपाल। ये देखिए मध्य प्रदेश की लोकेशन।
ये मध्य प्रदेश की लोकेशन है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है 52 इसे बोला जाता है हार्ट ऑफ इंडिया। ये कालिदास का भी होमलैंड था और one of the largest producers है किसकी, सोयाबीन्स की। यहाँ पर मेजर रिवर्स है बेटवा, चंबल, सोन, नर्मदा, तापी। स्टेट एनिमल है बारहसिंगा, स्टेट बर्ड है इंडियन पैराडाइज फ्लाई कैचर जो कि बहुत सुंदर बर्ड है। स्टेट फ्लावर है मेडिना लिली, ठीक है। अगर जोग्राफिकल जोग्राफिकल इंडिकेशंस की बात करें तो चंदेरी फैब्रिक और लेदर टॉयज जो हैं इंदौर के वो बहुत फेमस हैं। अगर नेशनल पार्क्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क्स ऐसा बोला जाता है कि मध्य प्रदेश में ही है। बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो कि टाइगर्स के लिए बहुत फेमस है, बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेंच, संजय, सतपुरा, वन विहार, ठीक है, ये सब नेशनल पार्क्स हैं यहाँ पर। और यहाँ पर बायो स्फीयर रिजर्व जो है वो है Pachmarhi, which is very famous for its rainfall, okay. उसके बाद पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व और Achanakmar Amarkantak bio reserve sphere, ठीक, बायोस्फीयर रिजर्व। अगर आपको याद होगा तो मैंने जब आपको छत्तीसगढ़ करवाया था तब भी मैंने आपको अचानक मार के बारे में बताया हुआ है। तो ये जो बायो बायोस्फीयर रिजर्व है ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है और ये दोनों ही स्टेट्स में बहुत फेमस है। चलिए नेक्स्ट स्टेट देख लेते हैं। Next state is Maharashtra. Maharashtra देखिए, महाराष्ट्र की हमारी लोकेशन है ये, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स हैं थर्टी सिक्स। ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर केन का। यहाँ पे मेजर रिवर्स है नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा। स्टेट एनिमल की बात करें तो जायंट स्क्विरल है यहाँ पर। स्टेट बर्ड यहाँ पर है ग्रीन पिजन। स्टेट ट्री हमारा है मैंगो, क्योंकि महाराष्ट्र मैंगो के लिए वैसे भी बहुत फेमस है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की अगर हम यहाँ की बात करें तो वेस्टर्न घाट्स आ गई, अजंता केव्स आ गई, छत्रपति शिवाजी टर्मिनस आ गया, एलिफेंटा केव्स आ गई और एलोरा केव्स आ गई। ये सब यहाँ की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। नेशनल पार्क्स की अगर हम बात करें तो Gugamal national park, Navegaon national park, Sanjay Gandhi, ये काफ़ी आता है एग्जाम में, संजय गांधी नेशनल पार्क, फिर Tadoba national park, Pench national park और Chandoli national park. Okay, tiger reserve की बात करें तो मेलघाट, टडोबा, अंधारी, पेंच, सह्याद्री, नवेगांव, नगजीरा और बोर, ये सब यहाँ की टाइगर रिजर्व्स हैं। इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर ख़त्म होता है। आज भी मैं आपके लिए फाइव क्वेश्चंस लेके आई हूँ। इनमें से मोस्टली के आंसर्स आपको इसी लेक्चर में मिल जाएंगे। I hope आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर दीजिए और अगर आपको कोई भी क्वेरी है इस लेक्चर के रिगार्डिंग तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं आपकी क्वेरीज को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगी। Thank you so much and God bless.